नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे हम वन कार्ड लाइट का जो क्रेडिट कार्ड है उसके बारे में। यहाँ पे स्क्रीन देखिए, कुछ इस तरह से ये कार्ड दिखता है और अभी चर्चा में भी है। तो आपको बता दूं कि पहले ही मैंने लॉगिन किया था लेकिन नहीं मिल रहा था, अप्लाई का ऑप्शन नहीं आ रहा था। लेकिन आपको बताना चाहूँगा कि जैसा कि आप देख रहे हैं ये मेल आती है मुझे कि a credit card which improves your credit score just for you. तो आपको बता दूं, जैसे ये मेल आया मैंने सोचा चलो अप्लाई करके देख लेते हैं, आप लोगों के लिए वीडियो भी बनाने के लिए हो जाएगा और एक क्रेडिट कार्ड भी मिल जाएगा। कब तक हम क्रेडिट और ऐप के द्वारा जैसे बुलेट हो गया, धानी हो गया और इन सब के पीछे भागेंगे, उससे अच्छा है कि एक क्रेडिट कार्ड ही हो जाए। क्रेडिट लाइन से अच्छा है कि क्रेडिट कार्ड हो जाना। तो चलिए आपको बता दूं कि वीडियो अगर पहली बार देख रहे हो तो लाइक कर दें, चैनल को लाइक सब्सक्राइब। तो कैसे आप अप्लाई करेंगे वो देख लीजिए उसका प्रोसेस। तो इस तरह से मुझे मेल आई, उसके बाद मैंने इसमें लॉगिन करने की कोशिश की और उसके बाद आपको दिखाना चाहूँगा कि दो जो आ, और आगे मेल में लिखा है वो ये इस तरह से कुछ लिखा हुआ है। आप देख सकते हैं इसके बेनिफिट्स जो हैं, इंट्रोड्यूसिंग वन कार्ड लाइट, ये सब चीज़ें हैं यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद आपको बताना चाहूँगा कि कैसे आपको अप्लाई करना है। तो आपको डाउनलोड करना है इनका वन कार्ड ऐप जो कि आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा कि जैसे ही आप लॉगिन करेंगे आपको वहाँ पर मांगा जाएगा आपका पैन कार्ड का नंबर जो है वो आपको डालना होगा वहाँ पर। उसके बाद आपको बताना चाहूँगा, देखिए एंटर आप अपना पैन नंबर यहाँ पे आप डाल देंगे। उसके बाद आपको दिखाना चाहूँगा, उसके बाद आपको एंटर आधार नंबर यानी कि आधार से केवाईसी होगी और केवाईसी होने के बाद आपको स्टार्ट कर देना, ओटीपी वगैरह आएगा, जैसा कि आप लोगों ने अब तक तो कर ही लिया होगा एक दो बार अपने आप को वेरीफाई। तो उस तरह से वेरीफाई करना है और आगे बढ़ जाना है। लॉगिन ओटीपी वगैरह जैसे कि आप देख रहे हैं ओटीपी आएगा, जो आधार का नंबर अटैच है, जिस नंबर से आधार अटैच है उसमें ओटीपी आता है और लॉगिन आईडी हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए क्रिएट पासवर्ड, चार अंकों का पासवर्ड आपको सेट करना है जो कि कार्ड का भी होगा। उसके बाद देखिए इस तरह से कुछ स्क्रीन खुलेगी और यहाँ आके आप ठहराव ले लेंगे, यहाँ पे आपको रुकना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपको दिखाना चाहूँगा क्या बोला जा रहा है आपको कि आपको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, टेन थाउजेंड की एफडी करानी होगी और ग्यारह हज़ार आपको क्रेडिट लिमिट मिलेगी इस कार्ड की। तो अब यहाँ पर एक सवाल उठता है कि अगर एफडी ही कराना होता तो फिर कोटक महिंद्रा बैंक भी पंद्रह हज़ार रुपये की एफडी आप वहाँ कराएंगे तो कोटक महिंद्रा बैंक का भी आपको क्रेडिट कार्ड मिल जाएगा। और इससे जहाँ तक मैं अगर बात करूँ तो ज़्यादा लोग कोटक महिंद्रा बैंक तो बैंक ही है और ये भी बैंक ही होगा, इनका भी किसी न किसी से टाई अप होगा ही। लेकिन कोटक महिंद्रा बैंक मैं इससे और कोटक महिंद्रा बैंक से कंपेयर करूं तो मैं कोटक महिंद्रा में जाऊंगा अगर एफडी ही जमा कराने की बात आएगी तो। तो यहाँ पर इन्होंने भी दस हज़ार मांग लिया है और उसके बाद ग्यारह हज़ार के लिमिट आपको दे रहे हैं। अब आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर देखिए एक चीज़ और वहाँ पे आ, ऑप्शन आता है कि आप इसमें चेंज करने का भी ऑप्शन आता है कि आप दस हज़ार करेंगे तो आपको जो है ग्यारह हज़ार मिलेगा, बीस हज़ार देखिए करेंगे तो बाईस हज़ार आपको क्रेडिट लिमिट मिलेगी, चालीस कर देंगे तो चवालीस हज़ार आपको क्रेडिट लिमिट मिल जाएगी। लेकिन आप वहाँ पे देख रहे होंगे एक कस्टम अमाउंट का भी एक ऑप्शन आ रहा है, तो वहाँ पर भी दिमाग चलाते हैं। जैसा कि मैंने चलाया कि चलो दो हज़ार चार हज़ार कस्टमाइज़ करके देखते हैं, अगर ले लेता है तो, तो वहाँ पे आपको बता दूँ दस हज़ार की एफडी कराओगे तब जाके वन कार्ड आपको मिलेगा। अब ये आप पे पूरा डिपेंड होता है कि आपको एफडी करानी है, उसके बाद ये क्रेडिट कार्ड अप्लाई करना है या नहीं करना है। मेरा काम था आपको बताना और वो मैंने आपको बता दिया कि इस तरह से वन कार्ड आप अप्लाई कर सकते हैं और आप ले सकते हैं। बशर्ते ये है इसमें कि आपको एफडी करानी ही पड़ेगी। अब इसमें ये भी बोला गया है कि एफडी क्यों कराने के लिए हम बोल रहे हैं, तो उनका ये कहना है कि मान लीजिए आप ड्यू पेमेंट हो जाती है तो वहाँ से कट हो जाएगा। और ये भी कहते हैं कि जैसा कि ये पॉज करके आप पढ़ लेना ज़्यादा समझ आएगा, बाकी छोटा मोटा चीज़ बता देता हूँ। उनका ये भी कहना है कि कभी भी आप उसको क्लोज़ करा सकते हैं, लेकिन पता नहीं कब क्लोज़ होगी या नहीं होगी, या आप करा पाएंगे या नहीं करा पाएंगे। हालांकि एक चीज़ इसमें ये भी बता दूं कि 6.5% आपको जो है एफडी पे इंटरेस्ट ये देने की बात कह रहे हैं। तो इसमें सारा आपके ऊपर डिपेंड हो जाता है अब कि आपको लेना है या नहीं लेना है। एफडी कराएंगे तभी आपको क्रेडिट कार्ड जो है इसका वन कार्ड का क्रेडिट कार्ड आपको मिल पाएगा और उसमें 6.5% पर एनम से आपको दिया जा रहा है। Credit limit up, up to one एक सौ दस परसेंट ऑफ फिक्स डिपॉजिट, यानी कि अगर आप सौ रुपये कर रहे हैं तो एक सौ दस रुपये आपको क्रेडिट लिमिट होगी, जैसा कि दस हज़ार रुपये ग्यारह हज़ार की आपको लिमिट मिल रही है। और साथ ही साथ नो हिडन चार्जेस हैं इनके, लाइफ टाइम फ्री है, प्लस फाइव एक्स रिवार्ड्स भी यहाँ पे आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे लिखा है an assured card without any credit score check and no documentation. तो डॉक्यूमेंटेशन सिर्फ यही हुआ है कि पैन कार्ड और आधार कार्ड लिया गया है, एफडी कराइए और वन कार्ड आपका हो जाएगा। हो सकता है आप अप्लाई करने जाएं, आपको एफडी का ऑप्शन ही ना दें, यानी कि आपकी प्रोफाइल इतनी अगर अच्छी हुई, अगर आप ऑलरेडी क्रेडिट कार्ड यूज़ कर रहे हैं और प्रोफाइल अगर आपकी सही हुई, बढ़िया हुई, तो आपको हो सकता है कि एफडी करने की जरूरत ना पड़े, आपको वैसे ही ये अप्लाई करने का ऑप्शन आ जाए। लेकिन अगर वैसे आपको वन कार्ड लेना है तो आपको एफडी तो करानी ही पड़ेगी, जैसा कि मुझे ये ऑप्शन आ रहा है। तो अगर आपको कराना है तो वहाँ से कंटिन्यू करके आप आगे बढ़ सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं एफडी जमा कराने के बाद। इस वीडियो के लिए इतना ही। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। मुझसे कुछ छूट गया हो तो कमेंट करिए, लोगों को पता चलना चाहिए। मुझसे कुछ पूछना है तो कमेंट करिए, मैं उसका कमेंट में रिप्लाई दूंगा, नहीं तो वीडियो बना के आपको उसका पूरा सॉल्यूशन बता दूंगा। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। नमस्कार।